आज हम दसवीं कक्षा के हिंदी व्याकरण अध्याय रस पर बातचीत करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम रस का अगला भेद पढ़ते हैं। पिछले सात भेद हम पिछली वीडियो में पढ़ चुके हैं, उसके साथ साथ रस की परिभाषा तथा रस के अंग भी पढ़ चुके हैं। अब हम अगला भेद पढ़ते हैं, अद्भुत रस। ठीक है, जहाँ चकित कर देने के दृश्य या प्रसंग के वर्णन से रस उत्पन्न होता है, अर्थात किसी चीज़ या किसी व्यक्ति को देखकर जब हमें हैरानी अनुभव होती है तो वहाँ पर अद्भुत रस पैदा होता है। तो अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या है? आश्चर्य। अद्भुत रस का स्थायी भाव है आश्चर्य। और इसका आलंबन क्या होगा? आश्चर्यजनक व्यक्ति, वस्तु, घटना या दृश्य। कोई भी आश्चर्यजनक व्यक्ति हो, कोई वस्तु हो, कोई घटना हो, कोई दृश्य हो, जिसको देखकर हमारे मन में ये भाव पैदा हो, वो क्या होता है? आलंबन। उद्दीपन। उद्दीपन क्या होता है? आलंबन की महिमा और विचित्रता। आलंबन यानी उस व्यक्ति, वस्तु, घटना या दृश्य की महिमा और विचित्रता। महिमा मतलब उसके बारे में वर्णन और विचित्रता मतलब उसका अनोखापन, अनुभव। तो उसको देख के हम क्या शारीरिक क्रियाएं होती हैं, ठीक है। रोमांच होना, रोमांचित हो जाते हैं, स्तंभित होना, हैरान, टकटकी लगा कर देखना, लगातार देखते रहते हैं हम, वाह वाह करना, उसकी प्रशंसा करते हैं। स्तंभित होना मतलब एक जगह रुक कर, रुक जाना कुछ समय के लिए। और संचारी भाव कौन कौन से पैदा होते हैं? तर्क, संदेह, उसके बारे में तर्क करते हैं कि ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है, उस चीज़ के बारे में हमें संदेह भी होता है। मोह, वो चीज़ हमें इतनी अच्छी भी लग जाती है कि हम उसे लेने की कोशिश करते हैं। हर्ष, जड़ता, आवेग, उसको देखकर हमें गुस्सा भी आ सकता है, हम खुश भी हो सकते हैं। तो ये क्या होते हैं? संचारी। अब हम इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। आगे नदियाँ पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार। ठीक है, तो चेतक किसका घोड़ा था? महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था। जब नदी पार कर रहा था महाराणा प्रताप, तो महाराणा प्रताप ने ये सोचा ही था कि घोड़ा इसको कैसे पार करेगा। तो जब तक मतलब राणा ने ये बात सोची तो उसी उतने ही टाइम में चेतक ने नदी को पार कर दिया। तो ये बात सुनकर हमें आश्चर्य होता है कि इतने कम समय में कोई कैसे नदी को पार कर सक सकता है। अगला उदाहरण है, देख यशोदा शिशु के मुख में सकल विश्व की माया, क्षण भर को वह बनी अचेतन, हिल न सकी कोमल काया। यशोदा कौन थी? श्री कृष्ण की माता जी। जब यशोदा ने श्री कृष्ण के मुख में पूरे विश्व को देखा तो क्षण भर, कुछ पल के लिए वह अचेतन हो गई। ठीक है, चेतना न रही उनके अंदर, हिल न सकी कोमल काया, उनका कोमल शरीर बिल्कुल हिल नहीं पाया।
इसके कुछ अन्य उदाहरण देखते हैं। पड़ी थी बिजली सी विकराल, लपेटे थे घन जैसे बाल, कौन छेड़े ये काले सांप, अवनीपति उठे अचानक कांप। यहाँ किसी चीज़ का वर्णन किया गया है। घन जैसे बाल थे उसके, लपेटे हुए थे, बिजली जैसी विकराल थी। विकराल होता है भयंकर, घन होते हैं बादल, घन क्या होता है? बादल, विकराल होता है भयंकर, अवनीपति धरती स्वामी का स्वामी। ठीक है, तो इसको सुनकर हमें क्या होता है? आश्चर्य प्रकट होता है, इसलिए यहाँ पर अद्भुत रस है। और कुछ उदाहरण देखते हैं। जगी उसी क्षण विद्युत ज्वाला, गरज उठे होकर वे क्रुद्ध। क्रुद्ध मतलब क्रोधित होकर वो गरज उठे। विद्युत ज्वाला बिजली के समान ज्वाला जगी उसी क्षण उनके मन में। आज काल के भी विरुद्ध है युद्ध, युद्ध बस मेरा युद्ध। मतलब आज तो युद्ध मेरा काल के भी विपरीत है कि काल को भी मैं मोड़ सकता हूँ, इतना गुस्सा है मेरे अंदर। ठीक है, आगे है हनुमान की पूंछ में लग न पाई आग, लंका सिगरी जल गई गए निशाचर भाग। कि हनुमान की पूंछ में आग भी नहीं लगी थी अभी तो, लेकिन पूरी लंका जल गई और राक्षस गण भाग गई। निशाचर क्या होता है? राक्षस। सिगरी मतलब पूरी लंका जल गई। अगला हम पढ़ते हैं वीभत्स रस। ठीक है, वीभत्स, जहाँ घिनौने पदार्थ को देखकर ग्लानि उत्पन्न हो वहाँ वीभत्स रस होता है। मतलब किसी चीज़ को देखकर हम छी छी हमारे मुख से निकले तो ऐसी चीज़ें क्या होती हैं? वीभत्स रस में आती हैं। जैसे युद्ध के पश्चात चारों ओर शव बिखरे हों, शव मतलब मुर्दा लोग मरे हुए बिखरे हों, अंग आदि काट कर गिरे हों, गिद्ध और कोए शव को नोच रहे हों, ऐसी चीज़ों को देखकर हमारे मन में घिनता आती है। इसका स्थायी भाव होता है जुगुप्सा, जिसका मतलब होता है घृणा। इसका आलंबन है दुर्गंधमय मांस, रक्त, अस्थि आदि। अस्थि होती हैं हड्डियाँ, तो टूटी हड्डियाँ, खून, दुर्गंधमय बदबू आते बांस को देखकर हमारे मन के अंदर ये भाव पैदा होता है। और उद्दीपन क्या होता है? मांस का सड़ना, दुर्गंध आना, पशुओं का नोचना, ये उसको और बढ़ा देता है। और अनुभाव, हम क्या क्या शारीरिक क्रियाएं करते हैं उसको, नाक को टेढ़ा करना, नाक को बंद कर लेते हैं, मुंह बनाना, अलग अलग तरह की थूकना, आंखें बंद करना, ठीक है, ये हम शारीरिक क्रियाएं करते हैं। और संचारी भाव क्या होता है? हमारे मन के अंदर जो कम समय के लिए उत्पन्न हो वो संचारी भाव होते हैं। क्या क्या? ग्लानि, आवेग, व्याधि, जड़ता, चिंता। इस रस के कुछ उदाहरण देखते हैं। आंखें निकाल उड़ जाते, क्षण भर क्षण भर उड़कर आ जाते, शव जीभ खींचकर कौवे चुबला चुबला कर खाते। मतलब पक्षियों के बारे में बताया कि आंखें निकाल कर उड़ जाते, क्षण भर में फिर वापस आ जाते। इन शब्दों को देखकर ही पता लग रहा है।
अगला उदाहरण है, सिर पर बैठो काग, सिर पर काग बैठकर, काग मतलब कौआ, आँखी दो खात निकारत, दोनों आंखों को निकाल कर खा जाता है। खींचत जीभ हिशार अति ही आनंद उर धारत, उसकी जीभ को खींच कर खा जाता है और बहुत आनंद का अनुभव करता है। तो इसमें कौन सा रस है? वीभत्स। इसके कुछ अन्य उदाहरण और देखते हैं। वस्तु घिनौनी देखी सुनी घिन उपजे जिय माही, छिन बाढ़े वीभत्स रस चित्त की रुचि मिट जाए। मतलब बहुत सी घिनौनी चीज़ों को देखकर हमारे मन के अंदर घिन उपज उपज जाती है, उपज मतलब जन्म ले लेती है। छिन बाढ़े वीभत्स रस, जो मतलब वीभत्स रस को हमारे हृदय के अंदर बढ़ा देती है। चित्त की रुचि मिट जाती है और उस चीज़ को देखकर उस चीज़ के लिए हमेशा ही रुचि मिट जाती है। रुचि मतलब हमारा चाव खत्म हो जाता है उस चीज़ के प्रति। एक अन्य उदाहरण, गिद्ध और चील मंडरा रहे थे, चूहे को तड़पा रहे थे। ये भी कौन, कौन से रस का उदाहरण है? वीभत्स रस का ही। आगे है वात्सल्य रस, ठीक है, वात्सल्य माता का अपना बच्चों के प्रति प्रेम, बड़ों का छोटों के प्रति प्रेम, गुरुओं का शिष्य के प्रति प्रेम आदि का भाव क्या कहलाता है? स्नेह प्रेम कहलाता है। और यही स्नेह का भाव क्या पैदा करता है? वात्सल्य रस कहलाता है। इसका स्थायी भाव क्या है? वत्सलता या स्नेह। स्थायी भाव। आलंबन कौन होता है? किसको देखकर हमारे, किसको देखकर हमारे अंदर ये भाव पैदा होता है? तो पुत्र, शिशु, शिष्य को देखकर हमारे मन के अंदर ये भाव पैदा होता है। जब ये भाव पैदा होता है तो उद्दीपन क्या होते हैं? ठीक है, बालक की क्रियाएं, तुतलाना, हट करना, उसका रूप, ठीक है, मतलब उस पुत्र को देखकर आलंबन हुआ, उसके उसके अंदर ये भाव पैदा हुआ, लेकिन उस भाव को बढ़ा कौन रहा है? उस बच्चे की क्रियाएं, वो कैसे बोल रहा है, वो हट कर रहा है, उसके रूप को देखकर यह रस और बढ़ जाता है। फिर क्या होता है? अनुभाव। फिर उसको देखकर हम शारीरिक क्रियाएं क्या करते हैं? उसको गोद में ले लेते हैं, आलिंगन करना, उसको गल, गले से लगाते हैं, सिर पर हाथ फेरना, थपथपाना आदि ये क्रियाएं करते हैं। और संचारी भाव हर्ष, खुशी होती है, गर्व, उसको देखकर गर्व महसूस होता है, मोह, चिंता भी होती है, शंका भी होती है उसको देखकर, तो ये संचारी भाव हैं। आगे इसके उदाहरण देखते हैं। कबहु शशि मांगत आरी करई, कबहु प्रतिबिंब निहारी डरई, कबहु करताल बजाई के नाचत, मातु सबई मन मोद भरई। यहाँ श्री कृष्ण की सुंदरता का और श्री कृष्ण की क्रियाओं का वर्णन किया गया है कि कबहु कभी, शशि मतलब चंद्रमा को मांगता है, और कभी प्रतिबिंब, प्रतिबिंब अपनी परछाई को निहारी देखकर डराई डर जाता है। कबहु कभी करताल ताली बजाकर, बजाई बजाकर नाचत नाचता है। मातु सबई मन मोद भरई, उसकी माता यशोदा और सभी के मन में खुशी भर देता है। अगला उदाहरण देखते हैं। किलकत कान्ह घुटरवनी आवत, मतलब किलकारी मारकर कान्हा घुटनों के बल चलकर आता है। मणिमय कनक नंद के आंगन बिंब पकड़ी वही धावत, वो नंद के आंगन में घूमता हुआ बिंब अपनी परछाई पकड़ी वही पकड़ने के लिए धावत दौड़ता है। अगला उदाहरण है, उठो लाल अब आंखें खोलो, पानी लाई हूँ मुँह मुँह को धो लो। ठीक है, अगला उदाहरण, मैया मोरी चंद्र खिलौना ले हो। इसमें श्री कृष्ण यशोदा जी से हट करते हैं कि मुझे तो चंद्रमा रूपी खिलौना चाहिए। घुंघराली लटे लटके मुख ऊपर, कुंडल लोल कपोलन की, निछावर प्राण करे तुलसी, बलि जाऊं लला इन बोलन की। इसमें श्री कृष्ण की सुंदरता का वर्णन किया गया है कि जो घुंघराली लटे, लटे मतलब बाल मुख पर लटके रहते हैं वो बहुत सुंदर लगते हैं, और जो कुंडल पहने हैं उसने कानों में वो गालों पर लगते हुए बहुत सुंदर लगते हैं। निछावर प्राण करे तुलसी, इसमें तुलसीदास जी कहते हैं कि मैं अपने प्राणों को भी निछावर कर सकता हूँ उन तुम्हारी वाणी को सुनकर, तुम्हारे मतलब रूप को देखकर मैं अपने प्राण भी न्यौछावर कर सकता हूँ। रस का आखिरी भेद है भक्ति रस। जहाँ ईश्वर या भगवान के प्रति प्रेम भाव का वर्णन किया गया हो वहाँ भक्ति रस होता है। इसका स्थायी भाव क्या होता है? देव विषयक रति। देव विषयक भगवान के विषय में प्रेम, भगवान के विषय के प्रति प्रेम, रति होता है प्रेम। इसका आलंबन क्या होता है? भगवान, हरि। ठीक है, आलंबन मतलब किस किसके प्रति भाव पैदा होता है तो भगवान के प्रति आलंबन, भगवान या हरि। उद्दीपन कौन होता है? साधु संग, साधु लोगों का साथ। और अनुभाव क्या होता है? हम क्या करने लग जाते हैं, हमारे मन के अंदर सुविचार आने लग जाते हैं, सभी के साथ प्रेम भाव प्रकट करने लग जाते हैं। तो अनुभाव क्या होता है? सुविचार और प्रेम। और संचारी भाव क्या होता है? हर्ष, खुशी और अश्रु, आंसू। इसके कुछ उदाहरण देखते हैं। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों ने कोई, जाके सुर मोर मुक, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। इसमें मीराबाई का वर्णन किया गया है। मीराबाई श्री कृष्ण के प्रति आसक्त थी कि मेरे तो गिरिधर, गिरिधर गिरी को धारण करने वाला अर्थात कौन? श्री कृष्ण। मेरे तो गिरिधर गोपाल दूसरों ने कोई, मतलब गिरिधर गोपाल के अलावा मेरे मेरा तो कोई नहीं है। जाके सिर मोर मुकुट, जिसके सिर पर मोर मुकुट है, मेरो पति सोई, वही मेरे जीवन का स्वामी है। तो श्री कृष्ण के प्रति भक्ति दिखाई गई है यहाँ पर। पायो जी महे तो राम रतन धन पायो, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, करी कृपा आपनायो। कि पायो जी महे तो मैंने तो राम रतन रूपी धन प्राप्त कर लिया है, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, मेरे सतगुरु ने मुझे बहुत ही अमोल वस्तु प्रदान की है। करी कृपा अपनायो, मुझ पर बहुत बड़ी कृपा की है मुझे अपनाकर। इन दोनों में भक्ति रस है, इसमें भगवान के प्रति प्रेम दिखाया गया है।